खादय तेल की कीमतों को और कम करने तथा जमा खोरी पर लगाम लगाने के लिए केंदर ने शुकरवार को खादय तेलो और तिलहनों पर स्टॉक रखने की सीमा 30 जून तक बढ़ा दी है इसके अलावा सरकार ने उन स्टॉक सीमा को निर्दिष्ट किया है जिन्हें उन राज्यों द्वारा लगाया जाना है जिनोंने स्टॉक रखने की सीमा पर पहले के आदेश को लागू नहीं किया है अक्टूबर 2021 में उपभोकता मामलो के मंत्राले ने मार्च 2022 तक स्टॉक की सीमा लगा दी थी और उपलब्ध स्टॉक और खपद प्रती रूप के आधार पर स्टॉक की सीमा तै करने का निर्णे राज्यों पर छोड़ दिया था केंदर के अक्टूबर 2021 के आदेश के अनुसार 6 राज्यों उत्तर प्रदेश, करनाटक, हिमाचल प्रदेश, तेलांगणा, राजिस्थान और बिहार ने अपने अपने राज्यों में स्टॉक रखने की सीमा तै कर दी थी खादे तेलों के लिए खुद्रा विक्रेताओ के लिए स्टॉक सीमा 30 क्विंटल, थोक विक्रेताओ के लिए 500 क्विंटल, थोक उपभोगताओ के लिए 30 क्विंटल यानि बड़ी शिरिंखला वाले खुद्रा विक्रेताओ और दुकानों के लिए इसके डिपो के लिए 1000 क खाद्य तेल के प्रसंस करन करता अपनी भंडारन शमता के 90 दिनों का स्टॉक कर सकेंगे। खाद्य तिलन के लिए खुद्रव विक्रेताओं के लिए स्टॉक की सीमा 100 पिंटल और थोक विक्रेताओं के लिए 2000 पिंटल होगी। बयान में कहा गया है कि खाद्य तेल के प्रसंस करन करता द्यानिक उत्पादन शमता के अनुसार खाद्य तेलों के 90 दिनों के उत्पादन का स्टॉक कर सकेंगे। इसमें कहा गया है कि निर्यात्कों और आयात्कों को कुछ चेतावनियों के साथ इस आदेश के दाइरे से बाहर रखा गया है। इस आदेश में जिन छे राजों को छूट दी गई है उनकी संबंदित कानोनी संस्थाओं को राजे प्रशासन द्वारा निर्धारित स्टॉक सीमा का पालन करना है और इसे पोटल पर गोशित करना है मंतराले के अनुसार इस कदम से बजार में जमा खोरी और काला बजारी जैसी किसी भी अनुसिच काम काज पर अंकुष लगाने की उमीद है जिस से खादे तेलों की कीमतों में कोई वृध्धी हो सकती है बैश्विक बजार में तेजी के कारण खादे तेलों की खुदरा कीमत में तेजी आई है विल्कोड मार्केट टाइम्स टीवी